हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका JSON सीरीज़ में और आप देख रहे हैं इस सीरीज़ का सबसे पहला वीडियो। और इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ JSON के बारे में, जिसमें हम लोग समझेंगे कि JSON होता क्या है, इसे हमें क्यों यूज़ करना चाहिए और इसके क्या-क्या बेनिफिट्स हैं। तो सबसे पहले हम समझते हैं कि JSON का फुल फॉर्म क्या है। JSON का फुल फॉर्म होता है JavaScript Object Notation. इसके नाम से ही आप समझ रहे होंगे इसमें कहीं ना कहीं JavaScript का ज़रूर यूज़ किया गया होगा। तो जो json file जो होती है वो मेनली डेटा format file होती है। JSON format जो होता है वो मेनली जो यूज़ किया जाता है डेटा को स्टोर करने के लिए यूज़ किया जाता है in the form of text. और उस डेटा को स्टोर करने के लिए हम लोग जो सिंटेक्स यूज़ करते हैं वो JavaScript का सिंटेक्स यूज़ करते हैं। अगर आपने JavaScript पढ़ी होगी थोड़ी बहुत तो आप जानते होंगे कि JavaScript में ऑब्जेक्ट कैसे क्रिएट किए जाते हैं। तो जो ऑब्जेक्ट क्रिएट करने का तरीका होता है JavaScript के अंदर, वो सेम तरीका, वो सेम लॉजिक और वही सेम सिंटेक्स हम लोग JSON में यूज़ करते हैं डेटा को स्टोर करने के लिए, जिसकी वजह से इसका नाम रखा गया है JavaScript Object Notation. और JSON आपका सबसेट है JavaScript का, जिसकी वजह से ये क्या कर पाता है कि JavaScript के सिंटेक्स को अपने फॉर्मेट में यूज़ कर पाता है। और इसके अलावा जो JSON है वो मेनली वेब के लिए यूज़ किया जाता है, डेटा इंटरचेंज के लिए यूज़ किया जाता है, डेटा को एक्सचेंज करने के लिए यूज़ किया जाता है। अगर आप कोई JSON format की फ़ाइल को रीड करना चाहते हो तो मान लीजिए कोई सर्वर है, वो सर्वर ने आपको JSON format में कोई फ़ाइल प्रोवाइड की है, तो आप उस फाइल को समझने के लिए JavaScript के कुछ इनबिल्ट फंक्शन होते हैं पार्सिंग के, जिसका यूज़ करके आप उन डेट JSON format की फ़ाइल को JSON object में कन्वर्ट करके रीड कर सकते हो। और इसी तरह से आप अपने JSON object को डेटा JSON format में पास कर सकते हो सर्वर के पास। तो इसीलिए कहा गया है कि जो JSON है वो मेनली वेब के लिए बना है और डेटा एक्सचेंज करने के लिए बना गया है। और चलिए इसके बारे में और देख लेते हैं और क्या-क्या बातें हैं JSON के बारे में। जो JSON है वो लाइट वेट है और सेल्फ डिस्क्राइबिंग है। इसका मतलब क्या हुआ, जो JSON format होता है, जो फाइल स्ट्रक्चर है इसका डेटा स्टोर करने का, वो बहुत ही लाइट वेट होता है। और सेल्फ डिस्क्राइबिंग का मतलब ये होता है कि अगर आप उस फाइल को समझेंगे, पढ़ेंगे, रीड करेंगे तो आप इजीली उसको समझ सकते हैं कि उसमें किस तरह डेटा पास हो रहा है। नेक्स्ट हम देखते हैं JSON जो है वो ईजी टू रीड और राइट है। JSON को रीड करना बहुत ईजी है, ह्यूमन रीडेबल होता है और राइट करना बहुत ईजी है। आप किसी Programming Language का यूज़ करके इसको रीड और राइट कर सकते हो। JSON is language independent, ऐसा क्यों कहा गया है? लैंग्वेज इंडिपेंडेंट का मतलब यह है कि JSON को आप किसी भी Programming Language के साथ यूज़ कर सकते हो, चाहे वो PHP हो, जावा हो, एंड्रॉयड हो या आपका डॉट नेट हो, नोड जे एस हो, python हो, आप कहीं पे भी किसी भी Programming Language में JSON को ईजिली यूज़ कर सकते हो डेटा को रीड करने के लिए या डेटा को राइट करने के लिए। इसी वजह से इसको बोला गया language independent. Next, JSON support data structure such as array and object. JSON आपका एरे और ऑब्जेक्ट को भी सपोर्ट करता है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि अगर आप JavaScript में ऑब्जेक्ट बनाना जानते हैं तो वही सेम format हम लोग JSON में यूज़ करते हैं डेटा को स्टोर करने के लिए। और हो सकता है कि वो डेटा आपका एरे format में भी सेव हो रहा है, इसी, इसी वजह से कहा गया है कि JSON जो है वो सपोर्ट करता है डेटा स्ट्रक्चर को, जैसा कि एरे है और ऑब्जेक्ट है।
नेक्स्ट हम देखेंगे कि JSON हमें क्यों यूज़ करना चाहिए, वाई JSON. JSON होता क्या है, देखिए यहाँ पे भी लिखा हुआ कि since the JSON format is text only, जो JSON format होता है मेनली जो डेटा स्टोर कर रखता है वो एज ए टेक्स्ट स्टोर करके रखता है, जिसको हम ईजिली सेंड कर सकते हैं फ्रॉम ब्राउज़र टू सर्वर और ईजिली रिसीव कर सकते हैं फ्रॉम सर्वर टू ब्राउज़र। ऐसा इस वजह से कर पाते हैं क्योंकि जो क्लाइंट साइड जो ब्राउज़र है वो JavaScript समझता है और JSON format जो हमको सर्वर की तरफ से मिल रही होती है फाइल, उसको समझने के लिए, उसको पार्स करने के लिए JavaScript में जो इनबिल्ट फंक्शन होते हैं JSON डॉट पार्स नाम का, वो क्या करता है उस format को एग्जीक्यूट करके, कंपाइल करके अपने JavaScript object में कन्वर्ट कर लेता है, जिसकी वजह से हम क्या कर पाते हैं, उस डेटा को समझ पाते हैं, रीड कर पाते हैं और शो कर पाते हैं ब्राउज़र पे। Next, so if you receive data from server in JSON format you can use it like any other JavaScript object. जैसा कि मैंने आपको बताया कि अगर आप JSON format को सर्वर से रिसीव करते हैं तो उसको ईजिली कन्वर्ट कर पाते हैं आप JavaScript object में। तो यही वजह थी कि JSON को यूज़ किया जाता है और JSON आपका फास्ट है, लाइट वेट है, JSON लैंग्वेज इंटरऑपरेबल है, मतलब इस, ये किसी भी लैंग्वेज पर डिपेंडेंट नहीं है, आप किसी भी लैंग्वेज के साथ यूज़ कर सकते हो। और ये ज़रूर ध्यान रखिएगा कि JSON आपकी Programming Language नहीं है, JSON आपका फाइल format है, एक डेटा format है जो कि कोई भी Programming Language इसको यूज़ करता है डेटा को रीड करने के लिए या राइट करने के लिए। मोस्टली जब उसका यूज़ होता है वो आपका web to mobile application use होता है, mobile to web application data पहुंचाने के लिए या डेटा रिसीव करने के लिए ही यूज़ किया जाता है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम लोग समझेंगे JSON और XML के बीच में कंपैरिजन। दोस्तों अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करिए और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करिए।